दोस्तों, आज हम छठी कक्षा की दूसरी इकाई का तीसरा पाठ कठपुतली, इस पाठ के ऊपर पूछे गए सभी प्रश्न के उत्तर आसान सी भाषा में समझेंगे। इस पाठ का पहला प्रश्न है, मैंने समझा। मैंने इस पाठ से यह समझा कि हमें अपने समाज से कुप्रथाओं को दूर करने की कोशिश करनी चाहिए। अपने काम को सही समय पर करना चाहिए। शकुन अपशकुन के चक्कर में यदि हम फंस गए तो हमारा काम बिगड़ सकता है। छींकना, बिल्ली का रास्ता काटना जैसी घटना के पीछे वैज्ञानिक कारण होते हैं, जिन्हें हम समझें। हम अपशकुन के भय से अपना ही काम बिगाड़ लेते हैं। अगला प्रश्न है, भाषा की ओर निम्नलिखित शब्दों में उपसर्ग लगाकर लिखो। दोस्तों, उपसर्ग यानी आगे से शब्द लगाकर नया शब्द बनाना और प्रत्यय यानी पीछे से शब्द लगाकर नया शब्द बनाना, इसको ही प्रत्यय कहते हैं। दोस्तों, यह बात आपको अच्छे से याद रखनी है। अब नीचे दिए गए शब्दों को उपसर्ग लगाते हैं। शकुन को अप शब्द जोड़कर अपशकुन नया शब्द बनेगा। डर शब्द को नी शब्द लगाकर निडर नया शब्द बनेगा। स्वागत को सु शब्द लगाकर नया शब्द सुस्वागत बनेगा। व्यवहारिक को अ शब्द लगाकर नया शब्द अव्यवहारिक बनेगा। प्रथा को कु शब्द लगाकर कुप्रथा नया शब्द बनेगा। पुर को भर शब्द जोड़कर भरपूर नया शब्द बनेगा। अगला प्रश्न है, खोजबीन अंधश्रद्धा के कारण और उसे दूर करने के उपाय ढूंढो और किसी एक प्रसंग को प्रस्तुत करो। अंधश्रद्धा का मतलब किसी भी सुनी सुनाई बातों पर आंख बंद कर बिना उसका तर्क समझे यकीन करना। पुराने ज़माने में अंधश्रद्धा काफ़ी हद तक समाज में फैली हुई थी। इसका मुख्य कारण शिक्षा का अभाव था। जैसे जैसे समाज शिक्षित होता गया, वैसे वैसे विज्ञान की प्रगति के साथ साथ अंधश्रद्धा का स्तर कम होता गया। हालांकि आज भी हमारे समाज में अंधश्रद्धा की गिनी चुनी कुछ वारदातें सुनने को और देखने को मिलती है, लेकिन विज्ञान के प्रचार प्रसार के जरिए हम इसे जड़ से ख़त्म कर सकते हैं। दोस्तों, अब यहाँ पर हम अंधश्रद्धा का प्रसंग देखते हैं।
एक रात हमारे गांव का कुत्ता बहुत रो रहा था। रात में सभी डर रहे थे कि ज़रूर कुछ बुरा होने वाला है, इसलिए कुत्ता रो रहा है। मुझे लगा कि ज़रूर कोई कारण होगा। सुबह होते ही मैं उस कुत्ते के पास गया। वह कुत्ता टूटे पुराने घर के पास पड़ा था। वहाँ जाकर देखा तो पता चला कि कुत्ते के पैर से बहुत सारा खून निकला हुआ है। उसके पैर में कांच का एक टुकड़ा फंस गया था। मैंने अपने मित्रों और पड़ोसियों के मदद से उस कुत्ते को डॉक्टर के पास ले गया। फिर कुछ दिनों बाद वह कुत्ता ठीक हो गया। यह सच्चाई जानने के बाद लोगों को अपनी मूर्खता पर अफसोस हुआ। हमारे अंधविश्वास के कारण कुत्ते को रात भर तकलीफ में रहना पड़ा। अगला प्रश्न है, सुनो तो जरा, चुटकुले पहेलियाँ सुनो और किसी कार्यक्रम में सुनाओ। एक गरीब आदमी था, उसको बच्चे नहीं हो रहे थे। वह उससे परेशान था और उसकी माँ की आंखों का इलाज करना था, मतलब उनकी माँ को दिख नहीं रहा था। तब उसने सोचा कि मैं भगवान को मेरी समस्या बताऊं, तब वह भगवान को प्रसन्न करता है। भगवान उसके सामने आते हैं। इस गरीब इंसान को धन चाहिए था, साथ ही बच्चा चाहिए था और माँ को नज़र चाहिए थी। भगवान ने कहा, जो मांगना है एक ही बार मांगो, मैं दोबारा नहीं दूंगा। मित्रों, आप मुझे बताओ, वह गरीब आदमी भगवान से तीन चीज़ों को कैसे मांगेगा? मुझे कमेंट करके भेजो। दोस्तों, अगला प्रश्न है, बताओ तो सही, किसी एक संस्मरणीय घटना का वर्णन करो। बचपन में मैं अपने नाना के यहाँ गया था। एक रात में मैं अपने मामा के बेटों के साथ खेत में पहुँचा। हमें बातें करते करते रात के बारह बज गए। चारों ओर घोर अंधेरा छा गया था। तेज हवा चल रही थी। जानवरों की तरह तरह की आवाज़ें आ रही थी। पूरा माहौल डरावना सा लग रहा था। वहाँ पर उस जानवर के हाथ हिल रहे थे। हम सब डर गए। मेरे मामा के बेटे रोने लगे। इस तरह करीब आधा घंटा बीत गया। मैंने हिम्मत जुटाई और धीरे धीरे उसकी ओर बढ़ने लगा। जैसे ही मैं उसके पास पहुंचा तो मैंने देखा कि एक पेड़ पर कपड़ा लटका हुआ था जो हवा की वजह से हिल रहा था। जब मैंने उन लोगों के रोते हुए चेहरे को देखा तो मैं हंसने लगा। बाद में जब मैंने यह बात उन लोगों को बताई तो वो भी हंसने लगे। अगला प्रश्न है, वाचन जगत से हितोपदेश की कोई एक कहानी पढ़ो और उससे संबंधित चित्र बनाओ।
नर्मदा के तीर पर एक बड़ा सेमर का वृक्ष है। उस पर पंछी घोंसला बनाकर उसके भीतर से सुख से रहा करते थे। फिर एक दिन आसमान में काले बादल छाए। उसके बाद मूसलाधार बारिश हुई। बारिश से बचने के लिए बंदरों का झुंड पेड़ के नीचे आया। उसी पेड़ पर पंछियों का परिवार रहता था। उन भीगे और ठंड से कांपते बंदरों को देख पंछियों को दया आई। पंछियों ने दया से कहा, अरे भाई बंदरों सुनो, हमने केवल अपनी चोंचों की मदद से इकट्ठा किए हुए तिनकों से घोंसले बनाए हैं और तुम तो हाथ पांव आदि से युक्त होकर भी ऐसा दुख क्यों भोग रहे हो? यह सुनकर बंदर झुंझला गए और पंछियों के घोंसले पर हमला कर दिया। सारे घोंसलों को तहस नहस कर दिया। पंछियों के अंडे फूट गए।